मैं आज फिर एक औषधि वृक्ष लेके आया हूँ और आपको बताऊंगा कि ये औषधि किस बीमारी के लिए सबसे बेहतरीन है। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद घंटी को भी ज़रूर दबा दें। ये जो आप औषधि पेड़ देख रहे हैं, यह बहुत ही चमत्कारी है और बहुत ही लाभकारी है। इस औषधि का नाम है अर्जुन। इसको अर्जुन या फिर कोहा के नाम से भी जाना जाता है। ये सड़कों पर अक्सर प्रहरी की तरह खड़ा पाया जाता है और जहाँ पर ये खड़ा होगा वहाँ कितना भी जल भराव हो ये नष्ट खराब नहीं होता। ये अर्जुन की भांति अटल रहता है। जैसे अर्जुन महाभारत में अटल रहे थे, ऐसे ही ये अर्जुन का वृक्ष भी अटल रहता है। ये अर्जुन का वृक्ष जीवन प्रदान करने वाला एक औषधि वृक्ष है। इसकी मैं कुछ औषधि गुणों के बारे में बताऊंगा। अगर आपको हृदय की कोई भी समस्या है, दिल संबंधी कोई भी रोग है, चाहे वह हार्टाटैक हो, एंजाइना पेन हो या फिर दिल की धड़कन हो, दिल कमज़ोर हो गया हो, किसी भी प्रकार की हृदय संबंधित बीमारी को दूर करने के लिए ये रामबाण दवा है। अगर आपको हार्टाटैक होता हो, उस समय अगर आप इस अर्जुन की छाल का कपड़छन किया हुआ चूर्ण आधी चम्मच अगर तत्काल पिला दें तो हार्टाटैक होने से तत्काल रुक जाता है। ये दिल की बीमारियों के लिए बहुत ज़बरदस्त औषधि है। आप इसकी छाल का प्रयोग कर सकते हैं, आप इसका काढ़ा बनाकर प्रयोग कर सकते हैं जो दिल के रोगी हैं। ये दिल की बीमारी के साथ साथ जो जिनका बीपी बढ़ा हुआ है उनके भी लिए बहुत लाभकारी है। हाइपरटेंशन जिनकी हो जाती है बीपी के कारण, उनके लिए भी बहुत अच्छे ज़बरदस्त है। और साथ ही साथ ये ब्लड शर्करा को भी नियंत्रित करता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसमें चाहे आपकी एंजाइना पेन हो, हार्टाटैक हो, दिल की धड़कन हो, दिल कमज़ोर हो गया हो, घबराहट आ रही हो, चक्कर आ रहे हो, जी मिचला रहा हो या फिर बीपी हाई हो गया हो, ब्लड शर्करा बढ़ गई हो, किसी भी प्रकार की स्थिति में आप इस अर्जुन की छाल का कपड़छन किया हुआ चूर्ण प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप इसे छाल का क्वाथ बनाकर प्रयोग करें। अगर आप सुबह शाम डेली नियमित रूप से इस अर्जुन की छाल का क्वाथ बना करके सेवन करते हैं तो आप समस्त प्रकार की दिल की संबंधित बीमारियों से बचे रहेंगे। आपका दिल सुरक्षित रहेगा उन सभी बीमारियों के कारण से, क्योंकि अगर दिल सुरक्षित है तो आपका जीवन सुरक्षित है और दिल खतरे में है तो आपका जीवन खतरे में है। इसलिए आप इस अर्जुन की छाल का क्वाथ चाय की भांति नियमित सेवन कर दीजिए। आप 500 ग्राम जो पानी है, उस 500 ग्राम पानी में आप इसको 5 ग्राम या 10 ग्राम की मात्रा में इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके और मोटा मोटा कूट करके डाल दिए और उबालिए आग पर चढ़ा करके, और जब बिल्कुल एक चौथाई यानी कि 100 ग्राम या उससे थोड़ा कम बचे तो फिर छान करके और पी लें। ये क्वाथ होता है। अगर आप क्वाथ बनाकर सेवन करते हैं तो दिल संबंधित बीमारी, हृदय जो है हृदय संबंधित बीमारी, कमजोरी और इसके साथ ही साथ बीपी या ब्लड शर्करा सब नियंत्रित रहेंगे। आपकी अगर किसी भी कारण से हड्डी में चोट आ गई है, हड्डी टूट गई है, तो आपको हड्डी जोड़ने के लिए ये सबसे अच्छी दवा है। आप क्या करेंगे, जहाँ पर आपका हड्डी या हाथ कहीं पर कुछ भी फ्रैक्चर हो गया है तो उसको पहले सही से आप जोड़ लें। उसके बाद आप इसके जो है मोटा मोटा पीस करके और लुगदी बना कर रखते हैं और फंचे बांध लें तो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है।